हाई एव्रिवान आज हुमने पूम पढ़ेंगे दे चिमनी स्वीपर रेटन बाई विलियम ब्लेक ये पूम शुरू होती है इंग्लैंड से इंग्लैंड में बहुत जादा बरफ गिर रही होती है और वहां के लोग अपने आपको गरम करने के लिए चिमनी का यूस करते हैं ताकि चिमनी में कुछ लकणियां डालें और आग जला कर अपने आपको गरम रख सकें पर टाइम टू टाइम उस चिमनी को साफ बिगनना पड़ता है अब आपको पता होगा कि चिमनी में कोई भी बड़ा इंसान जाके उसको साफ नहीं कर सकता उसके लिए तो छोटा ही ब और इसमें पोएट बोलता है कि हर जगा बरफ है और वाइट वाइट बरफ के आज पास ये बलैक बलैक सा क्या गूम रहा है अब इसमें जो बच्चा होता है उसने चिमनी साफ की होती है इसलिए वो पूरा ही बलैक हो जाता है साफ करके जब वो निकलता है तो वो पूरा ही ब्लैक हो जाता है और वो बरफ के आर पार आस पास ऐसे घूम रहा होता है खेल रहा होता है खूद रहा होता है और साथी साथ जब वो रोट में चलता है तो वो एक सौंग गाते हुए जाता है सौंग गाते हुए जाता है कि किसी को अपने घर की चिमनी साफ करवानी है तो वो करवा सकता है, मेरे पास आ सकता है जब ये बच्चा चिल्ला चिल्ला कर ऐसा बोलता है कि किसी को भी अपने घर की चिमनी साफ करवानी है तो मेरे पास आ सकता है, मेरे से बात कर सकता है तो तब ही क्या होता है, एक उसको अंकल मिलते है और वो अंकल उस बच्चे से बोलते हैं कि अरे तुम तो इतने छोटे हो और तुम्हारे पैरंस कहा है, तुम्हारे मॉम डैट कहा पे है तो वो बच्चा बोलता है मेरे mom dad अभी इस वक्त church में है और church में pray करने के लिए गाए है तो वो जो uncle होते हैं वो बोलते हैं अरे तुम्हारे parents कैसे हैं कि तुमको छोड़ कर मतलब तुमको काम में लगाया हुआ है और खुद church में गाए है pray करने के लिए तो वो बच्चा बोलता है अगल आपको पता है कि जब मैं ये काम नहीं करता था जब मैं चिमनी साफ साफ करने का काम नहीं करता था तब भी मैं ऐसे बरफ में खेलता था बरफ के आसपास घूमता था और बरफ मेरा कुछ भी नहीं कर पाती थी मतलब मैं बरफ से बहुत खेलता था और मुझे सरदी भी नहीं लगती थी और मैं बहुत ज़दा खुश रहता था मैं बरफ में लेटता था बरफ में लेट के गाना गाता था और मैं बहुत खुश रहता था तो मेरे मॉम डैट ने मेरे को देखा पर उनको बरदाश नहीं हुआ इसलिए उन्होंने मुझे इस काम पे लगा दिया अब मैं ये जो काम करता हूँ इसमें भी बहुत मैं खुश हूँ मैं काम करते करते साफ करते करते गाना गाता हूँ और जब मैं काम नहीं करता था तब भी मैं मस्ती करता था और अब मैं काम करता हूँ अब भी मस्ती करता हूँ और मैं खुश रहता हूँ तो मेरे पैरंस ने मेरे तरफ देखा और वो सोचने लगे कि हम लोग ने इसको काम पे लगा कर कोई गलती नहीं करी है क्योंकि ये तब भी खुश रहता था और अभी खुश रहता है और अंकल अभी मैं जो काम करता हूँ इससे मैं कुछ पैसे कमाता हूँ और मेरे घर में कुछ हेल्प हो जाती है इसलिए मेरे पैरंस को बुरा नहीं लगा कि मैं काम कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पैरंस ने मेरे को देखा कि मैं खुश हूँ इसलिए मेरे पैरंस चर्च में गए हैं God को थैंक्यू करने के लिए कि उन्होंने हमारे जो बूरे दिन थे उसको अच्छे में बदल दिया है और हम लोगों को खुश रखा है तो यहीं पे हम लोगी पॉम खतम होती है I hope आपको ये पॉम अच्छी लगी हो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा Thank you